एक भयंकर साप जो बमुल के पेड़ के उपर चीडियों के घोस्टले के पास जा पहुँचा उसमें बच्चे बेठे हुए थे अब इतने बड़े साप के सामने चीडिया बेचारी क्या कर सकती थी लेकिन उन्होंने हिम्मत से काम लिया और अपने संगठन के लोगों को बताया अपने होस्टले से कभी हिम्मत नहीं हारी और सब ने मिल करके उस साम से मुकाबला आरंब कर दिया यह है संगठन की सक्ति यदि आपका मनोबल मजबूत है यदि आप कुछ करना चाते हैं यदि आपके अंदर इच्छा सक्ति की कमी नहीं है तो आप यमराज से भी मुकाबला कर सकते हैं जो आप सामने देख रहे हैं छोटी चिडिया संगर्थ कर रही है बड़े भारी साप से और अपने बच्चों को बचाने का प्रियास कर रहे हैं और उनके मलोवाल का साथ दिया उनकी संगठन की सक्ति ने उनका संगठन ने चिडियाओं का समों उनके साथ हो गया और सब ने मिलकर के ऐसे भहंकर साप से मुकाबला ऐसा आरंब किया कि उस दुस्ट महापापी को उस पेड को छोड़ करके भागना पड़ा यह है संगठन की सक्ति इसे पहचाने